हुआ है। चलते हैं pitch report की तरफ। Sydney Showground Stadium का मैदान बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है, सिडनी के अंदर मौजूद है। और ये देखें आप, इस वेन्यू के ऊपर लास्ट मैच खेला गया था 27 जनवरी 2023 को, करीबन कह सकते हो एक साल होने को आया उसको, 11 महीने हो चुके हैं। मैच था Sydney Thunder versus Brisbane Heat का। ये एक मैच था बिग बैश लीग के प्लेऑफ का, वो भी मेरे को याद है। उसमें देखो क्या हुआ था, ब्रिस्बेन पहले बैटिंग करने आती है, 203 बनाती है, 204 का टारगेट देती है, 5 विकेट गवा के। फिर जो होम टीम थी सिडनी थंडर चेस करने, इस मैच में बारिश आ जाती है और इन्होंने 6.5 ओवर्स खेला, 52 बनाया, डीएलएस मेथड लगता है, और जो टीम पहले बैटिंग करी थी ब्रिस्बेन, उनको जीत दे दी गई थी, इस वजह से वो फाइनल खेली थी जाके। फिर देखो आप 111 बना, 10 विकेट गवा के, जो टीम चेस करने आती है वो 13 ओवर के अंदर टारगेट चेस कर गई, 9 विकेट से जीत गई। ये मैच था सिडनी थंडर और पर्थ स्कॉचर्स का, जिसमें पर्थ स्कॉचर्स इजीली चेस कर जाती है। फिर इससे पहले सिडनी स्मैश का मैच हुआ, 133 बनाया सिडनी थंडर ने 8 विकेट गवा के, और जो सिडनी सिक्सर्स थी अवे टीम, वो चेस करने आती है। जॉर्डन सिल का अर्धशतक बना था और वहां पे बहुत अच्छा साथ दिया था मोजेस हेनरिकेस ने, दोनों ने 50 बनाई और 17 ओवर के अंदर टारगेट चेस कर लिया। और प्लेयर ऑफ द मैच दिया था एबट को, बहुत अच्छा स्पेल था, 4 ओवर के अंदर कुछ 8-9 रन दिया था और 3 विकेट निकाले। फिर इससे पहले 121 बना, 6 विकेट गवा के, जो टीम चेस करने आती है वो मात्र 12 ओवर के अंदर टारगेट चेस कर जाती है। फिर एक ऐतिहासिक मैच हुआ था, कौन सा बताऊं मैं आपको, एडिलेड स्ट्राइकर्स 140 का टारगेट देती है और ये वही वेन्यू जहां पर home team Sydney Thunder 15 run पे ऑल आउट हो जाती है। ये सबसे लोएस्ट स्कोर है प्रोफेशनल टी ट्वेंटी टूर्नामेंट्स के अंदर, कहीं पे एक टीम 15 रन पे ऑल आउट हो जाए। एक सौ बहत्तर बना, टारगेट चेस नहीं हुआ। तो ये जो वेन्यू है सिडनी थंडर का होम ग्राउंड है, बट इनके लिए अभिशाप है, थोड़ा सा आप कह सकते हो कर्स वाला वेन्यू है। 32 मैच खेला है और मात्र 13 मैचेस जीता है। मोस्ट ऑफ द मैचेस यहाँ पे आ रहे हैं। ये सिडनी सिक्सर्स 7 में से 3 मैच जीती है, 4 मैचेस यहाँ पे आ रही है। बैटिंग फर्स्ट करते हुए 7, चेस करते हुए 7 जीते गए हैं, ज्यादा खास फर्क पड़ता नहीं है। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड के अंदर प्रति ओवर 7 के आसपास रन बनते हैं, एक सौ पचपन, एक सौ बावन यहाँ पे एक एवरेज स्कोर देखा जाता है। और जो लास्ट मैच हुआ था 27 तारीख को सिडनी थंडर वर्सेस ब्रिस्बेन का, उस मैच में 3 विकेट पेसर का था, 2 विकेट वहां पे स्पिनर्स ने निकाले थे, क्रिस ग्रीन था और एक और वहां पे एक स्पिनर था जिसने विकेट्स निकाले थे। अब देखो विकेट कॉलम, लास्ट 13 मैचेस के अंदर पेसर्स ने इस वेन्यू के ऊपर 114 विकेट निकाला है। पहली पारी के अंदर तिरपन, दूसरी पारी के अंदर इकसठ। राइट आर्म पेसर 80, लेफ्ट आर्म पेसर्स का 34 विकेट है। स्पिनर्स के 34 विकेट है, पहली पारी में 17 और दूसरी पारी के अंदर भी 17 है। बात करते हैं ऑफ स्पिनर्स के 12, लेग स्पिनर्स के 15, चाइनामैन का 3, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 4 विकेट है। अब मैं आपको दिखाता हूं पिच की फोटो। रिसेंटली जब यहाँ पर बिग बैश लीग के मैचेस हुए थे तो पिच यहाँ पर ऐसी दिखी थी। ये अपने लियोनार्डो जूलियन है जो पिच के बारे में बता रहे थे, अलाइस हेली है। तो ये पिच थी ना जो इसमें हमेशा आपको हल्की सी ग्रास दिखती है, कुछ ना कुछ यहाँ पे मूवमेंट जरूर होता है। जितने मैचेस मैंने देखे हैं, ये देखो आप, इस पिच पे आपको हमेशा ग्रास दिखेगी, सी मूवमेंट होता है बहुत ज़्यादा, ये भी आपको ध्यान रखना है। ऐसी पिचेस यहाँ पे दिखती है। फिर बैटिंग करना आसान हो जाता है, बस आपको पावर प्ले अच्छे से खेलना है। डायमेंशन सामने की बाउंड्री तिहत्तर मीटर्स होती है, स्क्वायर बाउंड्रीज बहुत बड़ी है, पिचहत्तर और बहत्तर मीटर की रहती है। ये देखो आप स्टेडियम, ये ऐसी लाल लाइटों के लिए स्टेडियम बहुत फेमस है, आपको दिख रही है ये खंबे बड़े बड़े, अपने गाँव में होते हैं भाई साहब ये खंबे ऐसे खेतों के अंदर बीच में वायर जाते जा रहे होते हैं, तो कुछ इसी तरह का माहौल आप देख सकते हैं। ये देखो, इससे और अच्छा व्यू आएगा। ये बगल में पता नहीं कौन से यहाँ पे स्टेडियम है एक ये, तो बहुत अच्छा व्यू आता है इस स्टेडियम का, Sydney Showground Stadium का। कैसे लगी pitch report मेरे को कमेंट करके बताना। चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब कर लो। ये देखो आप क्या व्यू आ रहा है वैसे स्टेडियम का। और जो लास्ट मिनट पिक्चर्स की फोटोज टेलीग्राम पे दे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है।